चामोर्शी तालुका में रोजगार के अन्य कोई अवसर नहीं रहने के कारण अब आम आदमी मके की फसल बड़ी मात्रा में उगा रहे हैं क्योंकि मके की फसल कम लागत वाली है इसलिए मका उत्पादन के माथ्यम से रोजगार के अवसर उपलब्द हो रहे हैं चामोर्शी तालुका में चावल, कपास और सोयाबीन की खेती की जाती है, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से प्राकृतिक आपदाओ की कारण इन फसलों को समस्याओ का सामना करना पड़ा है, चूकि सरकार सब्वेदन शिल नहीं है, इसलिए भारी महेंगाई के कारण खाद, मश्दूरी, बीच, किटक नाशक, आदे के दाम बढ़ने से आमदनी कम और खर्चा जादा हो रहा है, इसलिए इस फसल में घाटा होने के कारण किसान आर्थिक संकट में है, किसान 1100 हेक्टर में मक्के की फसल उगा रहे है और उन्हें भरपूर रोजगार मिल रहा है, कई इक्षेत्रों में मके का उपयोग पशो के चारे के लिए अनाच के रूप में और अन्य दालों के विकल्प के रूप में किया जाता है, मके के भुटे और भूसी पेटू लोगों के लिए भोजन बनाने के लिए उपयोगी होते है, जबकि मके की घास यानि पत्तियों का उ जानवरों के लिए उत्कृष्ट चारे के रूप में किया जाता है पशोओं के लिए चारा बेचकर भी अच्छी खासी आमदनी हो रही है गाव कस्बों में मक्का बड़ी मात्रा में बिख रही है इससे नकद आय होने से परिवार कुन आजीवी का चलाने में मदद मिल रही ह इससे सूप, कटलेट, वड़ा, उपमा, भाजशी, खीर, दानी, उसल, हलवा, आदि खाद्य पदार्त बनाये जाते हैं इसलिए किसानों ने इस फसल की और रुख किया है और यह काफी रोजगार प्रदान कर रही है इसलिए वर्ष 2022-23 में चामोर्शी तालुका के 688 किसा किसानों ने तालुका एवं स्विक्रय संगठन केंद्र में पंजी करन कराया जिन में से 215 किसानों ने मके की फसल बेची मूलचेरा तालुका के 243 किसानों में से 34 किसानों ने मके की फसल बेची है जबकि संस्ता ने चामोर्शी केंद्र पर 16,712 क्विंटल और मूलचेरा म में 3,115 क्विंटल मका खरीदा है जिससे मका उत्पादक किसानों को काफी आर्थिक लाब हो रहा है इसक्षेत्र में मका उत्पादक गीले दानिदार मके को चिल्ल द्वारा सड़क पर विक्री के लिए बेश रहे है जिससे रोजगार भी पैदा हो रहा है महराश्य TV24 के लिए बबन वड़े टिवार की रिपोर्ट राम्दूत इंफ्राग्रूप लेकर आए हैं खास आपके लिए शिफ्तीर्थ नगरी चार जो है वर्दा रोट जामधा स्टेडियम सहारा सिटी के पीछे NMRDA with RN blocks, our amenities, drinking water, drainage and sewage, entrance gate, electricity, SGVC road, open space, bank loan also available 90% bank loan from any nationalized bank, for more details, call Mr. Ram Gupta, 9689773228 Our office address, plot number 12, second floor, Amadjrothi Nagar, Beltharodi Road, near Mandra Show, Laakko